उरी हमले के बाद देश में लगातार पाकिस्तान के खिलाफ कारवाई करने की मांग उठ रही है इस बीच अब भारत पाकिस्तान पर कूटनीतिक हमले की तैयारी में है दरसल केंद्रे वित्त राज्य मंत्री अरजुन मेगवाल ने पाकिस्तान को मिलने वाले मोस्ट फेवर्ड नेशन का दरजा खत्म करने का इशारा किया है अरजुन मेगवाल ने कहा है कि सरकार के पास MFN पर विचार करने का प्रस्ताफ पहले से है मेगवाल ने कहा कि भारत वियपार सम्मंधों से अधिक तवज्जो देश की सुरक्षा को देता है जब पाकिस्तान को मुस्ट फेवर्ड नेशन का दरजा दिया गया था उस वक्त स्थिती अलग थी लेकिन अब हालात बदल चुके हैं आपको बता दे कि वर्ल्ट ट्रेड और्गनाईजेशन और इंटरनेशनल ट्रेडिनियमों को लेकर MFA से स्टेटस दिया जाता है MFN स्टेटस दिये जाने पर दूसरे देश इस बात को लेकर आश्वस्त रहते हैं कि उसे व्यापार में नुकसान नहीं पहुँचाया जाएगा भारत ने पाकिस्तान को 1996 में ये दरजा दिया था इसकी वजह से पाकिस्तान को ज्यादा आयात कोटा और कम ट्रेड टैरिफ मिलता है वह इस बीच खबर ये भी थी कि भारत पाकिस्तान के साथ सिंधू जल बटवारे समझोते को खत्म कर सकता है लेकिन भारत ने इस खबर का खंडन कर दिया है उरिया टैक के बार भारत में लगातार पाकिस्तान के खिलाफ कारवाई करने की मांग हो रही है ऐसे में भारत सरकार के ये फैसले पाकिस्तान की मुश्किल बढ़ा सकते हैं क्योंकि इस फैसले से पाकिस्तान की आर्थिक और सामाजिक स्थिती पर बुरा असर पड़ेगा देखते रहें ये टीबी लाइव